दोस्तों, Poultry Tube यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको CRD के बारे में बताने वाले हैं। मुर्गियों में CRD लगने के क्या कारण होते हैं, अगर हमारे पोल्ट्री बर्ड में CRD हो जाता है तो इसका लक्षण क्या है, हम कैसे पहचानेंगे कि हमारे मुर्गियों को या मुर्गों को CRD हो गया है। और लास्ट में इसी वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे आपकी मुर्गियों को अगर CRD हो गया तो कौन सा देसी इलाज है जो आपके घर में उपलब्ध है और आधे घंटे के अंदर आप इसका इलाज शुरू कर सकते हैं। और अगर आपको देसी इलाज नहीं करना है तो आपको कुछ दवाइयाँ भी बताएंगे जिससे कि आपकी पूरी की पूरी मुर्गियां बच जाएंगी और एक भी मोर्टेलिटी नहीं होगी। तो अगर आप मुर्गी पालन कर रहे हैं, मुर्गी पालन करना चाहते हैं तो आपको ये वीडियो पूरा देखना चाहिए, क्योंकि अगर आपके पास पहले से जानकारी रहेगी तो आपको Poultryfarming में कम से कम नुकसान होगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करूँगा, जिन भाइयों ने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप लोग इसे फटाफट सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा दीजिए, ताकि मुर्गी पालन से संबंधित जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें आपके मोबाइल तक इसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो दोस्तों, बात करें अगर CRD की, तो CRD का पूरा नाम होता है क्रोनिक रेस्पिरेटरी डिसीज़, जो कि मुर्गियों को प्रभावित करने वाला एक खतरनाक सांस की बीमारी है। CRD को अगर आप लगने के तुरंत बाद इसकी पहचान कर लेते हैं तो आपको ये कम से कम नुकसान पहुंचाता है। तो चलिए जानते हैं वो क्या कारण होते हैं जिसकी वजह से हमारी मुर्गियों में CRD की समस्या आती है। तो दोस्तों, मुर्गियों में CRD का एक प्रमुख कारण है पोल्ट्री क्षमता के हिसाब से ज़्यादा पोल्ट्री बर्ड रखना। मतलब कि आपके पोल्ट्री फार्म की क्षमता 1000 मुर्गे और मुर्गियों की है और आपने उसमें ज़बरदस्ती 1500 पोल्ट्री बर्ड रखे हैं, तो ऐसे में आपके पोल्ट्री बर्ड में CRD होने की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। दोस्तों, मुर्गियों में CRD होने का दूसरा बड़ा कारण है मौसम परिवर्तन, यानी कि अचानक से मौसम बदल जाना। सुबह में टेम्परेचर 25 डिग्री है और शाम को 12 डिग्री आ जाता है, तो ऐसे में आपके पोल्ट्री बर्ड को CRD होने की संभावना बन जाती है। तो जब भी अचानक से मौसम परिवर्तन होता है, जिस तरह से आदमियों में बीमारी यानी कि सर्दी खांसी जुकाम देखने को मिलता है, उसी तरह हमारे पोल्ट्री बर्ड में भी CRD की संभावना बढ़ जाती है। और कई बार ऐसा भी होता है कि जब मौसम परिवर्तन होता है, जैसे कि गर्मी का मौसम है और मौसम बदल रहा है, सर्दी आने वाला है, सर्दी का मौसम है और टेम्परेचर कम ज़्यादा हो रहा है, गर्मी आने वाली है, तो ऐसे मौसम में भी काफ़ी संभावना हो जाती है कि पोल्ट्री बर्ड में CRD आपके आ सकती है। दोस्तों, CRD होने का अगला कारण है कि पोल्ट्री में साफ सफाई का अभाव हो जाना, लीटर गंदा हो जाना, आसपास धूल जमा हो जाना, पोल्ट्री के अंदर काफ़ी मात्रा में धूल उड़ना, वेंटिलेशन की अगर आपके पोल्ट्री फार्म के अंदर अच्छी व्यवस्था नहीं है तो इन सब कमियों की वजह से भी कई बार हमारे पोल्ट्री बर्ड को CRD की संभावना बढ़ जाती है। दोस्तों, इसके अलावा कई बार हम लापरवाही करते हैं कि हम किसी भी व्यक्ति को अपने पोल्ट्री फार्म के अंदर लेके आते हैं जो कि पहले से किसी पोल्ट्री फार्म से आते हैं, जहां पे पहले से मुर्गियों को CRD हुआ होता है। तो ऐसा व्यक्ति अगर हमारे पोल्ट्री फार्म के अंदर घुसता है तो हमारी मुर्गियों भी CRD से संक्रमित हो जाएंगी। तो ऐसे में हमें बायो सिक्योरिटी का पूरा ध्यान रखना चाहिए ताकि गलती से भी हमारी मुर्गियों को CRD की समस्या ना आने पाए। तो दोस्तों, हमने अभी जाना कि हमारी मुर्गियों में CRD की समस्या क्यों आती है। चलिए अब जानते हैं अगर हमारे मुर्गियों में CRD की समस्या हो गई है तो इसका लक्षण क्या है, हम कैसे पहचानेंगे कि हमारी मुर्गियों में CRD की समस्या आ गई है और अब हमें इसका इलाज करना है। तो चलिए जानते हैं कि अगर हमारी मुर्गियों में CRD की समस्या आ गई है तो उनमें हमें क्या लक्षण दिखाई देंगे। तो दोस्तों, अगर आपकी मुर्गियों में CRD की समस्या आ चुकी है तो वो लगातार छींकना चालू कर देंगी। मुर्गियों को खांसी आना चालू हो जाता है, मुर्गियां लगातार सांस लेती हैं, ज़ोर ज़ोर से सांस लेती हैं, जिससे कि गले में उनकी घड़घड़ाहट की आवाज़ आती है। चूँकि गले में उनके वायरल संक्रमण हो चुका होता है तो जब वो सांस लेती हैं तो उनको ज़्यादा ताकत लगानी पड़ती है, जिसकी वजह से जो उनका पीछे का पंख होता है यानी कि पूंछ होता है वो काफ़ी ज़ोर ज़ोर से हिलने लगता है। दोस्तों ध्यान दें, जब आपकी मुर्गियों में CRD की समस्या आती है तो हमेशा मुर्गियां मुंह खोल के सांस लेती हैं और आप नोटिस करेंगे कि उनके नाक से लगातार पानी बह रहा है। तो ऐसे में आप समझ जाइए कि आपकी मुर्गियों को CRD की समस्या आ चुकी है और अब आपको इसका इलाज शुरू करना चाहिए। दोस्तों, मुर्गियों में CRD के कुछ अन्य लक्षण हैं, जैसे कि हल्का सा मुंह उनका सूज जाता है, नाक के साथ साथ मुर्गियों के आंखों से भी पानी टपकने लगता है और इसके साथ साथ उनका चोंच काला पड़ जाता है। मुर्गियों का तेज़ी से वजन घटने लगता है और मुर्गियों में सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, तो मुर्गियां बार बार बैठ जाती हैं। यहाँ तक कि अगर आप मुर्गी पालन करते हैं, मुर्गियाँ अंडे दे रही हैं और आपकी मुर्गियों को CRD की समस्या यानी बीमारी लग चुकी है, तो आपकी जो मुर्गियाँ हैं वो अंडे का उत्पादन बहुत ही कम कर देती हैं। तो दोस्तों, हमने इतने ज़्यादा लक्षण आपको CRD के बता दिए कि आप आराम से पहचान कर सकते हैं कि आपके पोल्ट्री बर्ड को CRD लग चुका है। इसके बाद आप अपनी मुर्गियों का इलाज चालू कीजिए और मुर्गियों को जल्दी स्वस्थ कीजिए। तो अब सवाल ये उठता है कि हमें मुर्गियों में कौन सी दवा चलानी चाहिए। आप में से कुछ पोल्ट्री फार्मर आयुर्वेदिक यानी जो घर में चीज़ें उपलब्ध होती हैं जड़ी बूटी, उसको खिला के ठीक करना चाहेंगे और कुछ लोग इसको एंटीबायोटिक और जो मेडिसिन होती हैं वो देना चाहेंगे। तो चलिए हम आपको दोनों तरह से बताते हैं कि अगर आप जो घर में हमारी चीज़ें होती हैं सस्ते में और जल्दी में इलाज शुरू कर सकते हैं, वो भी हम आपको बताएंगे कैसे आप सौ पचास रुपये खर्च करके अपनी मुर्गियों को स्वस्थ कर सकते हैं। और बाद में हम आपको कुछ मेडिसिन भी बताएंगे, अगर आप उसको चलाएंगे तो मुर्गियां और जल्दी स्वस्थ हो जाएंगी। तो सबसे पहले बात करते हैं कि अगर हमारी मुर्गियों को CRD हो जाता है तो अगर हम जड़ी बूटी यानी कि जो हमारे घर में चीज़ें उपलब्ध होती हैं, जैसे कि अदरक हो गया, लहसुन हो गया, इसको खिला के अगर सही करना चाहें तो कैसे करें और इसका क्या तरीका होता है। तो दोस्तों, अगर आपकी मुर्गियों को CRD हो गया और आपको देसी इलाज इसका करना है तो आपको 100 ग्राम अदरक लेना होगा, 100 ग्राम लहसुन लेना होगा, 50 ग्राम अजवाइन लेना होगा, 25-30 की संख्या में लौंग लेना होगा, 50 ग्राम आपको गुड़ लेना होगा और इसको अच्छी तरह से कूट के मिक्स कर लेना होगा। और जब इसके छोटे टुकड़े हो जाएं तब आपको इसको मिक्सर ग्राइंडर में अच्छी तरह से मिक्स करके इसको बारीक कर लेना होगा, इतना बारीक कि हम इसको पानी में मिला सकें। तो जब ये पूरी तरह से पेस्ट की तरह बन जाएगा, उसके बाद इसको एक लीटर पानी में सात से आठ मिनट अच्छी तरह उबाल देना है। और जब ये उबल के पूरी तरह से ठंडा हो जाए, उसके बाद इसको अपनी मुर्गियों को पिलाना है। पिलाने का तरीका ये होगा कि अपने जो ड्रिंकर है मुर्गियों का, उसमें एक लीटर पानी में कॉफ़ी मग जो होता है बड़ा वाला कप, उसको मिला देना है। और इस तरह से मान लीजिए अगर आपके पास सौ मुर्गियां हैं तो आपको पाँच ड्रिंकर रखने हैं और सब में एक बड़ा कप आपको ये काढ़ा मिला देना है। इस तरह से अगर आप पाँच दिन लगातार सुबह शाम इसको देंगे तो आपकी मुर्गियां पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएंगी। दोस्तों, आप में से कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो कि देसी इलाज करना पसंद नहीं करते, उनको तुरंत रिजल्ट चाहिए। ऐसे में आपको कुछ मेडिसिन का सहारा लेना पड़ेगा। तो चलिए अब आपको बताते हैं, अगर आपकी मुर्गियों में CRD आ जाए तो आपको कौन-कौन सी दवाइयाँ और कब चलानी चाहिए। तो दोस्तों, पहली मेडिसिन है पैरासीटामोल 650 mg, जो कि हर जगह आपको आसानी से मिल जाती है। और दूसरी मेडिसिन है मोक्स 500 कैप्सूल, ये भी आपको आसानी से मिल जाएगा। अब आपको पैरासीटामोल 650 mg कैसे देना है इसके बारे में बताते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको पैरासीटामोल 650 mg की जो टैबलेट होती है इसका अच्छी तरह से बारीक पाउडर बनाना है। और उसके बाद जो ये कैप्सूल होता है मोक्स 500 का, इसका कैप्सूल का इसको खोल के कवर को इसका पाउडर निकालना है। और अगर आपके पास 100 मुर्गियां हैं तो आपको 5 टैबलेट आपको पैरासीटामोल और 5 टैबलेट मोक्स 500 ये पाउडर आपको देना है। देने का तरीका ये है कि मान लीजिए आपके पास 100 मुर्गियां हैं और 100 मुर्गियों को आप जितना भी फीड देते हैं उस फीड में 5 टैबलेट पैरासीटामोल और 5 कैप्सूल मोक्स 500 इसको अच्छी तरह से आपको मिला लेना है। पानी में आप नहीं दे सकते, क्योंकि अगर आप इसको पानी में देते हैं तो एक तो मुर्गियां कभी भी एक साथ में पूरा पानी नहीं पीती, जिससे कि हमारा बाकी का मेडिसिन बर्बाद हो जाएगा। और अगर पानी में आप इसको देने की कोशिश करेंगे तो जो मेडिसिन होता है कभी भी वो पानी की तलहटी में जाके बैठ जाता है, तो इसका उतना असर पानी के साथ नहीं होता। तो आप 100 मुर्गियों के पीछे 5 टैबलेट ये 5 कैप्सूल दोनों को अच्छी तरह से मिला के आप मुर्गियों को दे दीजिए। और जैसे जैसे मुर्गियां फीड ख़त्म कर देती हैं तो आप सुबह फीड देते हैं तो सुबह में भी मिलाइए, दोपहर को देते हैं तो दोपहर के फीड में भी ये मिलाइए और शाम को भी मिलाइए। आप मान के चलिए कि 3 से 4 दिनों के अंदर आपकी मुर्गियों से CRD पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा और बहुत कम समय में, बहुत कम लागत में आपकी मुर्गियों में से CRD की समस्या का समाधान हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप मुर्गी पालन करते हैं तो CRD की समस्या से कभी न कभी आपको सामना करना पड़ेगा। तो इस वीडियो में हम CRD का लक्षण, कारण, उपचार सब चीज़ों के बारे में आपको डिटेल में हमने बता दिया। उम्मीद करते हैं कि जानकारी से भरा ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इसे शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब करके ही जाएँ। धन्यवाद।